नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं प्रखर श्रीवास्तव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत के केस में एक बहुत बड़ा अपडेट आ रहा गया है। Rhea Chakraborty को एनसीबी के द्वारा, Narcotics Control Bureau के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है और Rhea Chakraborty की गिरफ्तारी एनडीपीएस के कई सारे सेक्शन के तहत की गई है। आज हम उन्हीं सेक्शन के बारे में बात करेंगे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलिए। Guru Ghantal को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों, सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ कुछ बड़े बेसिक चीज़ बता दूं। एनडीपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? Narcotics drugs and psychotropic substances act 1985। जैसे इंडियन पीनल कोड होता है, ठीक उसी तरह ड्रग्स से रिलेटेड एक कानून होता है जिसमें कि किसी की गिरफ्तारी NDPS एक्ट के तहत ही की जाती है। तो याद रखिएगा, एनडीपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? Narcotics drugs and psychotropic substances. अगर आप कभी भी ड्रग्स से रिलेटेड मतलब कभी भी एनडीपीएस के डॉक्यूमेंट वगैरह को पढ़ेंगे, मैं अभी पढ़ रहा था, इनमें दो तरह की क्वांटिटी होती है। एक होती है स्मॉल क्वांटिटी जिसको हम लोग कहते हैं कम मात्रा, एक होती है ज़्यादा कमर्शियल क्वांटिटी जिसको हम लोग कहते हैं वाणिज्यिक मात्रा। जैसे कि अगर मैं बात करूं गांजे की, तो गांजे की स्मॉल क्वांटिटी क्या है? कम से कम एक किलो, और कमर्शियल क्वांटिटी क्या है? बीस किलो। अब मैंने आपको क्यों बताया, मैं इसको आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा, बस ये अपने दिमाग पर रखिएगा। तो पहली जिस धारा के तहत एनडीपीएस की सेक्शन 20 के तहत Rhea Chakraborty के ऊपर, Rhea Chakraborty को बुक किया गया है, मतलब गिरफ्तार किया गया है, पहली धारा ये लगाई गई है। ये धारा असल में कहती क्या है? ये धारा ये कहती है कि इस धारा के तहत नशीले पदार्थ लाइक भांग, गांजा, इनकी खेती करना, पैदा करना, बनाना, रखना, बेचना, खरीदना, लेन देन करना, एक राज्य से दूसरे राज्य में इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना, ये सब इलीगल है, गैरकानूनी है। अगर कोई शख्स छोटी मात्रा में ये नशीला पदार्थ उसके पास पाया जाता है तो कम से कम छः महीने तक की सज़ा हो सकती है और जुर्माना हो सकता है। और याद रखिएगा, इसमें सक्षम कारावास का प्रावधान भी है। सक्षम कारावास क्या होता है? जेल के अंदर रहना पड़ेगा, जेल की रोटी खानी पड़ेगी, जेल का पानी पीना पड़ेगा, जेल के अंदर पत्थर तोड़ना पड़ेगा। तो ना कोई राजकुमार होगा ना कोई राजकुमारी होगी, जेल के अंदर कठिन मेहनत करनी पड़ेगी। ये होती है सक्षम कारावास, प्लस दस हज़ार रुपये का जुर्माना भी आपके ऊपर लगाया जाएगा इस सेक्शन के तहत। दूसरा है दोस्तों, इसी सेक्शन में जो सेकंड प्रावधान है वो ये है, अगर कोई व्यक्ति भांग या गांजे के साथ पकड़ा जाता है जो कमर्शियल क्वांटिटी, वाणिज्यिक मात्रा की तुलना में कम है, मतलब जैसा कि मैंने बताया कि गांजा की कमर्शियल क्वांटिटी कितनी होती है? बीस किलो, अगर और स्मॉल क्वांटिटी कितनी होती है? एक किलो। मतलब कि अगर कोई इंसान पकड़ाता है और उसके पास से गांजा निकलता है, बीस किलो से कम है मगर एक किलो से थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब मान लीजिए कि एक किलो से लेकर बीस किलो के बीच में उसके पास गांजा पकड़ाता है या भांग पकड़ाता है, नहीं भांग का आपका दोस्तों कमर्शियल क्वांटिटी और स्मॉल क्वांटिटी अलग है, मैं गांजे का बता रहा हूँ। तो अगर उसके पास एक किलो से लेकर बीस किलो के बीच में गांजा पकड़ाता है तो याद रखिएगा NDPS section 20 sub section 2 के तहत सक्षम कारावास 10 साल तक बढ़ाया जा सकता है और कम से कम एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा उस शख्स के ऊपर जिसके पास एक किलो से लेकर 20 किलो के बीच आपका गांजा पकड़ाता है। तो अगर बरामद किए गए नशीले पदार्थ मतलब भांग और गांजा, इनकी मात्रा कमर्शियल क्वांटिटी की है, मतलब 20 किलो तक की है, तो भैया फिर तो लेनी देनी हो जानी है, ठीक है। तो सज़ा के तौर पर दोषी को सक्षम कारावास की सक्षम कारावास की सज़ा हो सकती है, मतलब कठोर कारावास हो सकती है जिसमें दस जिसे 10 वर्ष से कम नहीं किया जा सकता, लेकिन इसे 20 साल तक बढ़ाया जा सकता है। मतलब अगर कमर्शियल क्वांटिटी के साथ पकड़ाता है तब तो भैया 10 कम से कम 10 साल की सज़ा तो होनी ही होनी है, इसको 20 साल भी किया जा सकता है और 1 लाख रुपए से लेकर 2 लाख रुपए तक का जुर्माना भी वसूला जाएगा, ठीक है। ये मैंने बात की NDPS section NDPS act section 20 के बारे में। अब अगला जो उनके ऊपर उनके ऊपर धारा लगाई गई है वो है NDPS एक्ट की धारा 27 और धारा 8 सेक्शन 8 ए। ये क्या कहती है कि कोई भी व्यक्ति किसी संपत्ति के बारे में या जानते हुए कि वह संपत्ति भारत या किसी अन्य देश में किए गए अपराध में भाग लेने की एवज में प्राप्त की गई है या संपत्ति के अवैध मूल को छुपाने या किसी अपराध में किसी व्यक्ति की सहायता करने के लिए या कानूनी नतीजों से बचने के लिए किसी भी संपत्ति की परिवर्तित या स्थानांतरित करने वाला दोषी माना जाएगा। मतलब कि मान लीजिए कि कोई ऐसा इंसान है जिसने हमा जिसने कि कोई पैसा उसके पास है, कुछ पैसे उसके पास हैं और उसको पता है कि ये पैसा इलीगल है और इसका इस्तेमाल हमारे देश में आ, किसी अपराध को अंजाम देने के लिए यूज़ किया जाएगा, फिर भी अगर वो इन पैसे का इस्तेमाल करता है और इसके इसको छुपाता है, इसको बताता नहीं है, तो वो अपराधी माना जाता है एनडीपीएस सेक्शन 27 के तहत, ठीक है। और इसमें दोस्तों एक प्रावधान और भी है दोस्तों कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी संपत्ति के बारे में ये जानते हुए कि वह संपत्ति भारत या किसी अन्य देश में किए गए अपराध में भाग लेने की एवज से प्राप्त की गई है, तो ऐसी किसी संपत्ति को ना छुपाएगा और ना ही उसके वास्तविक रूप, स्रोत, स्थान, स्वभाव को बदल सकता है। मतलब कि अगर मान लीजिए कोई इंसान है, उसको कहते हैं ना इलीगल धन, अवैध रूप से धन मिलता है, उसको पता है कि इस धन का इस्तेमाल या तो हमारे देश में अपराध करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा या दूसरे देश में अपराध करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, तो वो अगर इसको छुपाता है तो वो अपराधी माना जाएगा, वो इसको छुपा नहीं सकता, ठीक है, ना ही इसके वास्तविक रूप को बदल सकता है, ना ही स्थान, स्वभाव किसी चीज़ को नहीं बदल सकता है, ठीक है। अगला दोस्तों ये है कि कोई भी व्यक्ति किसी संपत्ति के बारे में यह जानते हुए कि वह संपत्ति भारत या किसी अन्य देश में किए गए अपराध में भाग लेने की एवज में प्राप्त की गई है, ऐसी प्राप्त हुई किसी संपत्ति का ना ही अधिग्रहण करेगा, ना ही कब्जे में रखेगा और ना ही उपयोग करेगा। मतलब जो इलीगल मनी है उसको आप यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपको ये पता है कि ये पैसा आपके देश में अपराध के लिए काम में आएगा या किसी और देश में अपराध के लिए काम में आएगा, तो भैया गलती से भी उस पैसे का इस्तेमाल मत करना, छुप मार के जाकर पुलिस को बता दो। उपरोक्त उपधाराओं का उल्लंघन करने पर कठोर कारावास का प्रावधान है। ऊपर जो मैंने आपको सारी चीज़ें बताई, अगर कोई उस चीज़ को फॉलो नहीं करता है और वो पकड़ाता है तो उसे कम से कम तीन साल और ज़्यादा से ज़्यादा दस साल तक की सज़ा होगी और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तीसरा सेक्शन है दोस्तों NDPS एक्ट की धारा 28, जिसके तहत Rhea Chakraborty को बुक किया गया है। इसके अंदर क्या प्रावधान है? इसके तहत अपराध करने का प्रयास करने पर सजा दी जा सकती है। मसलन जो कोई भी इस अधिनियम के अधीन दंडनीय अपराध करने का प्रयास करता है या ऐसे अपराध करता है और ऐसा अपराध करने के संबंध में कोई कार्य करता है तो वो व्यक्ति उस अपराध के लिए उपबंधित दंड का हकदार होगा। ठीक है दोस्तों, अगला है दोस्तों NDPS एक्ट की धारा 29, इसका पार्ट वन क्या कहता है? उकसाना, किसी को उकसाना। इस धारा के तहत उकसाने और आपराधिक षड्यंत्र के लिए दोषी को सजा दी जाती है। अगर आपने किसी तरह की षड्यंत्र कर रखा है तो उसके तहत आपको सजा दी जाती है एनडीपीएस सेक्शन 29 के तहत, किसी को उकसाना। और दोस्तों इस एक्ट की सब सेक्शन वन के तहत इस अध्याय के अधीन दंडनीय अपराध के लिए उकसाएगा या ऐसा कोई अपराध करने के लिए आपराधिक षड्यंत्र का पक्षकार होगा और इंडियन पीनल कोड की सेक्शन 116 में किसी बात के होते हुए भी इस उपलब्ध इस अपराध के लिए उपलब्धित दंड का हकदार होगा। मतलब याद रखिएगा, अगर कोई इंसान किसी को उकसाता है क्राइम करने के लिए या उसके खिलाफ आपराधिक षड्यंत्र करता है, उसको मारने की साजिश करता है, तो एनडीपीएस सेक्शन 29 के तहत उसे बुक किया जाता है और ये बाकायदा इंडियन पीनल कोड सेक्शन 116 में बताया गया है।
और दोस्तों, इस एक्ट की सेक्शन टू कहती है कि जो व्यक्ति किसी अपराध के लिए उकसाएगा या किसी अपराध करने के षड्यंत्र का पक्षकार होगा, जो भारत में या भारत के बाहर और अलग किस किसी स्थान से ये सब करेगा, वो दोषी माना जाएगा। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आप इंडिया के बाहर बैठकर किसी को बार बार डेली उकसा रहे हो कि तुम ये क्राइम करो, तुम ये क्राइम करो, तुम फांसी पर लटक जाओ, तुम सुसाइड कर लो, तो ये क्राइम माना जाएगा, चाहे आप भारत के अंदर रहकर करो चाहे आप भारत के बाहर रहकर करो। ठीक है, अगर भारत के भीतर अपराध किया जाता है या भारत से बाहर और अलग किसी दूसरे स्थान पर मादक दवाओं या नशीली पदार्थों से संबंधित ऐसा अपराध होता है तो उसे दंडनीय अपराध माना जाता है। मतलब अगर आप किसी को आ, कहते हैं ना कि नशीले पदार्थ देते हो ताकि आप उसकी मेंटल स्टेट ऐसी कर दो कि वो खुद सुसाइड कर ले, आप उसको उकसा रहे हो, षड्यंत्र कर रहे हो, तो ये दंडनीय अपराध कहलाता है। तो ये कुछ सेक्शन गए, मैं एक बार फिर से बताता हूँ। NDPS section 29, NDPS section 28, NDPS section 27 section 8A and NDPS section 20 के तहत Rhea Chakraborty के ऊपर मुकदमा चलाया जाएगा। अब इनमें से कितनी धाराएं सही हैं, कितनी धाराएं गलत लगाई गई हैं, ये तो कोर्ट तय करता है। याद रखिएगा, कोर्ट इन धाराओं को चाहे तो हटा सकता है, ये कोर्ट तय करता है, मगर इन धाराओं के तहत Rhea Chakraborty को बुक किया है एनसीबी ने। अब उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। Guru Ghantal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Wish you all a very good luck, take care, good bye, Shaba खैर।